अब हम डिस्कस करेंगे Skeletal System के बारे में, और ये लेक्चर सीरीज़ में हम Skeletal System के डिफरेंट इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स के बारे में डिस्कस करेंगे और uh, बहुत आसान तरीके से इसको समझने का कोशिश करेंगे। तो देखते हैं Skeletal System के इस लेक्चर सीरीज़ का फर्स्ट पार्ट। तो इसमें सबसे पहले हम कुछ इनकी इंट्रोडक्शन देख लेंगे Skeletal System के बारे में। तो Skeletal System का मतलब है उसमें हड्डी, हमारे शरीर के हड्डियों के बारे में पढ़ेंगे। तो उसमें Bones of the skeletal system, वो it helps in providing protection to the internal organs of our body. हमारे इंटरनल ऑर्गन्स को प्रोटेक्ट करने में मदद करते हैं। And it provides a structural framework to our body. Body को एक स्ट्रक्चर देते हैं, स्ट्रक्चरल फ्रेमवर्क देने में ये Skeletal System और Skeletal System की हड्डियाँ मदद कर रहा है। So skeletal system helps in the movement of the body, human body के मूवमेंट में मदद करते हैं। And it also with the help of the muscles and ligaments attach to it. इस बोन से जुड़ी हुई मसल्स और लिगामेंट्स की मदद से जो मसल्स कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स करते हैं तो वो बॉडी को मूव करने में मदद कर रहा है। ये मसल्स एंड लिगामेंट्स हड्डियों से जुड़े हैं। And it also helps in the production of red blood cells. Red blood cells की प्रोडक्शन में मदद कर रहा है और स्टोरेज ऑफ मिनरल्स में। सो रेड ब्लड सेल्स की प्रोडक्शन रेड बोन मैरो में हो रहा है, वो हड्डियों के एंड्स पे, long bones के एंड्स पे और irregular bones, flat bones, sesamoid bone, इन सब के सेंटर पे जो स्पॉन्जी बोन टिश्यूज़ रहते हैं तो वहाँ कैंसलस बोन टिश्यूज़ रहते हैं, तो उसके अंदर रेड बोन मैरो रहते हैं और उस रेड रेड बोन मैरो द्वारा red blood cell produce produce होते हैं। और इसके अलावा ये हड्डियों में मिनरल स्टोर होते हैं। तो this is also one of the function. तो वो था एक brief about the functions of the skeletal system और Bones क्या करते हैं, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के बारे में डिस्कस किया। हम uh, आगे एक एक पॉइंट के बारे में डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पे Types of Bones के बारे में डिस्कस करेंगे एंड सबसे पहले लॉन्ग बोन के बारे में देखते हैं। सो लॉन्ग बोन मतलब लंबा। So length of the long bone is greater than the width. जहाँ पे भी जो भी हड्डी जिसकी चौड़ाई आ, से ज़्यादा अगर लंबाई होगा तो उन सभी हड्डियों को लॉन्ग बोन कहेंगे। चाहे वो छोटा हो बड़ा हो कुछ भी हो, लेकिन उसकी चौड़ाई से लंबाई ज़्यादा हो तो वो लॉन्ग बोन है। So इन इस प्रकार की हड्डियों में एक शाफ्ट और टू एक्सट्रीमिटीज़ होंगे। तो इस प्रकार की हड्डी जिसमें two extremity, extremity means two ends होंगे और बीच के एक शाफ्ट होगा, एक लंबा पार्ट होगा। तो इस हड्डियों को, इस प्रकार की हड्डियों को लॉन्ग बोन कहेंगे। एग्जाम्पल देख लेते हैं, humerus, radius, ulna, femur, tibia, fibula, ये सारे जो हड्डियाँ ये सब लॉन्ग बोन है जिसके टू एंड्स होगा और बीच के एक मिडिल लॉन्ग पार्ट होंगे और चौड़ाई से ज़्यादा लंबाई होगा। तो नेक्स्ट कैटेगरी है short bones. शॉर्ट मीन्स छोटा, so they are short in structure, small होगा और उसकी लंबाई चौड़ाई आइडेंटिफाई नहीं कर पाएगा। So there there are no shaft and extremities, shaft और एक्सट्रीमिटीज नहीं होंगे। एग्जाम्पल है कार्पल्स, टार्सल्स वगैरह। सो कार्पल्स हमारे कलाइयों में, जो रिस्ट में जो छोटे छोटे हर हाथ में आठ हड्डियां हैं तो वो कार्पल्स है। टार्सल्स हर पैर के एंकल में, एडी में सात सात हड्डियां हैं, वो सब short bones में गिना जाएगा। तो नेक्स्ट है फ्लैट बोन। फ्लैट का मतलब चपटी हुई। तो यहाँ पे ये जो हड्डियाँ हैं उनकी जो शेप है फ्लैट है, चपटी हुई है। तो एग्जाम्पल है स्कैपुला। स्कैपुला हमारे शोल्डर ब्लेड या शोल्डर के पीछे ट्रायंगुलर शेप्ड जो पतली सी या चपटी सी जो हड्डी है जिसको स्कैपुला कहते हैं, वो फ्लैट बोन है। स्टर्नम हमारे एंटीरियर मिडिल चेस्ट में एक एक फ्लैट हड्डी है जिसको स्टर्नम कहते हैं। ये सब flat bones में आता है। और नेक्स्ट है इर्रेगुलर बोन। इर्रेगुलर अनियमित आकार की हड्डी। So irregular bones are irregular shaped है, इर्रेगुलर शेप के हैं, एक पर्टिकुलर शेप नहीं कहा जा सकता। It includes bones of the vertebral column. Vertebral column रीढ़ की हड्डियों की जो शेप है वो अनियमित आकार के है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। सो रीढ़ की हड्डियाँ जो है it is a good example for irregular bones. Next है sesamoid bone. Sesamoid bone, these are the bones formed after birth, जन्म के बाद डेवलप होने वाले। सो जन्म uh, के से पहले वो बॉडी में डेवलप्ड नहीं होते हैं, जन्म के बाद धीरे धीरे डेवलप हो जाता है। They are found lying inside the tendons. So tendons जो जॉइंट्स के अक्रॉस मूव करने वाले टेंडन्स के अंदर मौजूद है, विद इन द टेंडन मौजूद है, और उस टेंडन में वो धीरे धीरे डेवलप हो जाते हैं। एंड ये it example include patella of the knee, knee के पेटला, घुटने के पेटला जो नी कैप है तो वो एक सेसमॉइड बोन है। And pisiform bone of the carpal, carpal में से एक हड्डी है छोटा सा जो पिसिफॉर्म कहते हैं, वो भी सेसमॉइड बोन के एग्जाम्पल है। आप यहाँ पे देख सकते हैं जो लॉन्ग बोन, ये एक लॉन्ग बोन है। तो यहाँ पे ये फीमर दिखाया हुआ है, फीमर है, ये ह्यूमरस है, रेडियस, अल्ना, ये सब टिबिया, फिबुला, ये सब लॉन्ग बोन है। देन उसके बाद short bones, short bones यहाँ पे कलाइयों में जो हड्डी और एडी में जो हड्डी, ये सब ये यहाँ पे देख सकते हैं, ये सब शॉर्ट बोन है। देन फ्लैट बोन, ये ये जो है स्टर्नम फ्लैट बोन है। और ये स्कल के जो क्रेनियम के जो बोन्स है वो भी फ्लैट है, स्लाइटली कर्व्ड है, फ्लैट है। बट देन irregular बोन जब डिस्कस कर, कर लिया। देन सेसमॉइड बोन, ये यहाँ पे पेटला सेसमॉइड बोन है। ओके, तो स्ट्रक्चर ऑफ बोन के बारे में नेक्स्ट पार्ट में हम डिस्कस करेंगे।